जय हिंद, आप सभी का स्वागत है स्टडी कैपिटल में। जैसे कि आप लोग जान रहे हैं कि ब्रह्मास्त्र सीरीज में हम लोग लगातार पीवाईक्यू सॉल्व कर रहे हैं, जहां पे हमने कल अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखे थे और हाल ही में उसका एग्जाम होने वाला है अभी। तो उसी के सीरीज में हम आगे क्वेश्चंस को कंटिन्यू करेंगे। और आप लोग को आ, बता दूं कि रेगुलर हम लोग पाँच बजे यहाँ पे लाइव जुड़ेंगे जब तक अभी आपका CUET का एग्जाम नहीं हो जाता है, और होपफुली कि आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। ये पेपर ENGLISH में है आ, क्योंकि ENGLISH में कंडक्ट कराया जाता है इसलिए वो ENGLISH में ही है। अदरवाइज हम नेक्स्ट जो पेपर सॉल्व करेंगे तो दोनों बाइलिंगुअल होगा वो पेपर, ठीक है। तो और भी सब्जेक्ट्स के हैं जो आप लोग को शेड्यूल मिल रहा होगा और आप उस क्लासेस में भी जुड़ सकते हैं जो भी आपका रिलेटेड सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे हम इसको कंटिन्यू करेंगे। और हमने कल आ, लगभग पच्चीस से तीस क्वेश्चन देखे थे और उसी को हम यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे, जहाँ पे आपको सबसे पहला जो क्वेश्चन दिया है वो आपके कोरिलेशन से रिलेटेड है, ठीक है। जो आपका प्रैक्टिकल है उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है स्टैटिस्टिकल टेक्निक से कोरिलेशन, जहाँ पे क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है जो कि रेंज पूछ रहा है, जो मैक्सिमम एक्सटेंट है, मतलब कि जो रेंज है। तो आपको पता है जो कोरिलेशन है तो उसको हम लोग क्या है माइनस वन से प्लस वन के बीच बीच में आपकी जो वैल्यू है वो क्या कर, करती है, लाई करती है माइनस वन से प्लस वन की तरफ। अगर वैल्यू प्लस वन है इसका मतलब कि वो हाईली कोरिलेटेड है, ठीक है। प्लस वन है मतलब पॉजिटिवली कोरिलेटेड है जो भी वेरिएबल्स है। अगर वैल्यू नेगेटिव में आती है और माइनस वन की तरफ बेंडेड है या टिल्टेड है तो वो हमारी हाईली नेगेटिव कोरिलेशन को दिखाती है, और वैल्यू अगर जीरो है तो वो नो कोरिलेशन को शो करती है। तो जो रेंज है वो माइनस वन से प्लस वन के बीच में है, जो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जहां पे आपको दो स्टेटमेंट दिए हैं क्लाइमेटोलॉजी सेक्शन से और आपको दोनों स्टेटमेंट पूछा गया है। पहला जो है वो आपके ट्रॉपिकल डेजर्ट की बात कर रहा है, मतलब उष्णकटिबंधीय जो मरुस्थल है, और दूसरा जो है वो मध्य अक्षांशीय महाद्वीप की बात कर रहा है, मिड लैटिट्यूड कंटिनेंटल बात कर रहा है। क्या कह रहा है पहला statement, tropical deserts are less common on the east side of the land mass because trade wind does carry considerable amount of moisture on shore. तो बोल रहा है कि जो आपके ट्रॉपिकल रीजन में उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों पे जो मरुस्थल है वो आपके किधर है, वो मेनली वेस्ट साइड पे। अगर common less common on the east मतलब कि वेस्ट में है, सिंपल सा ये इसका मतलब है, ठीक है। तो आपको पता है जो ट्रॉपिकल रीजन पे जो उष्णकटिबंधीय इलाकों पे मरुस्थल है वो वेस्ट साइड पे ही है मोस्टली, ठीक है। जैसे आपका थार डेजर्ट है, सिंपल सा एक एग्जाम्पल। और वो क्यों है, क्योंकि जो ट्रेड विंड्स हैं वो उनका जो प्रेसिपिटेशन है वो मेनली कहाँ पे हो रहा है, वो हो रहा है आपके ईस्टर्न शोर पे, ईस्टर्न कॉर्नर बॉर्डर पे, ठीक है। तो ये आपका पहला स्टेटमेंट जो है वो आपका सही है। दूसरा स्टेटमेंट जो आपको कह रहा है वो कह रहा है कि जो मिड लैटिट्यूड है, मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों के जो वेस्टर्न साइड है, जो पश्चिमी दिशा पश्चिमी साइड में अगर हम देखेंगे तो वहाँ पे आपको ओरोग्राफिक रेनफॉल देखने को मिलती है, तो ये भी सही है आपका। तो दोनों स्टेटमेंट आपके यहाँ से सही है, both one and two are correct. Next question है जहाँ पे आपको मैच दी फॉलोइंग और बहुत ही सिंपल सिक्स सेवेंथ स्टैंडर्ड का क्वेश्चन आप कह सकते हैं इसको, जहाँ पे आपको अलग अलग ट्रॉफिक लेवल दिए हैं जो कि बायोज्योग्राफी में है। फूड चैन जब हम पढ़ते हैं, फूड वेब पढ़ते हैं, तो ट्रॉफिक लेवल वन, तो ट्रॉफिक लेवल वन में क्या आता है आपका जो ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, ठीक है, जो प्लांट्स हैं, जो प्रोड्यूसर हैं, उत्पादक हैं, ठीक। तो जो ऑटोट्रॉफ्स हैं इसमें क्या हो गया, ये आपका सिंपल सा जो ग्रास है ये आपके ऑटोट्रॉफ्स हैं। फिर ट्रॉफिक लेवल टू पे आते हैं हार्बीवोर्स, जो आपके प्लांट्स वगैरह पे डिपेंडेंट है, तो यहाँ पे जो हार्बीवोर्स है उसमें आपका शिप आ गया, ठीक। फिर कार्निवोर्स है जैसे लेपर्ड है आपका, और ऑमनीवोर्स जो सब खाते हैं जैसे मैन, ठीक, ह्यूमन बीइंग। तो आपका जो ऑप्शन है वो वन टू थ्री फोर, आपका सी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आने के, ऐसे क्वेश्चन आने की संभावनाएं हैं क्योंकि ये क्वेश्चन प्रैक्टिकल रिलेटेड है, प्लस इसमें एक या दो स्टेप है क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ठीक है। पढ़ा है आपने तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ा है तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझ लीजिए। क्या कह रहा है कि if the value of standard deviation and the mean of data sets are 135 and 900, मतलब जो स्टैंडर्ड डेविएशन है जो हमें गिवन है कि हमारा जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो कितना है 135, ठीक, और जो आपका यहाँ पे मीन दिया गया है डेटा सेट का जो, ठीक, यहाँ पे जो डेटा सेट का मीन दिया है वो आपको कितना दिया है 900, ठीक है। अब ये गिवन है आपका, ठीक। अब आपसे पूछ रहा है कि इसमें आपका कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होगा, जो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस है या वेरिएशन है वो कितना होगा। तो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का सिंपल सा फॉर्मूला निकालने का वो है standard deviation divided by mean, ठीक। दोनों चीजें आपको दी गई हुई हैं, आप करिए सिंपल सा जो आपका कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन है, तो स्टैंडर्ड डेविएशन आपने रखा 900 से डिवाइड किया, आपका आएगा 15, ठीक है, 0.15, और आपको परसेंट में चाहिए इसलिए आपने 100 से उसको मल्टीप्लाई किया, तो आपका सिंपल सा 15% ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, ठीक। ऐसा ही एक क्वेश्चन स्टैंडर्ड डेविएशन और वेरिएंस के बीच में आता है जो आपको मैंने क्लास में पढ़ाया है, ठीक है, जहाँ पे आपको स्क्वायर करना है या इस, आप अंडर रूट करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये स्टेटमेंट थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ऐसे कुछ कुछ स्टेटमेंट्स हैं जैसे GEOGRAPHY की डेफिनेशन हो गई या कुछ पर्टिकुलर GEOGRAPHY के ब्रांच के कुछ अलग अलग डेफिनेशंस हैं, तो हम समझेंगे क्या बोल रहा है।
स्टेटमेंट दिया है who gets what where and how is the basic characteristics feature of, मतलब कि जो आपको चीज़ें जो रिसोर्सेज हैं वो किसको मिल रहे हैं, जो संसाधन है, और कहाँ पे, किस जगह पे, कैसे और क्यों, ठीक है। ये सारी चीज़ों की जो बात करते हैं हम, ये हम बात करते हैं आपका वेलफेयर GEOGRAPHY में, ठीक है। जो वेलफेयर GEOGRAPHY है वहाँ पे इस चीज़ की बात की जाती है, ठीक है। वहीं पे नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि क्रिश्चियन टोपोग्राफी का ऑथर कौन है, ठीक। तो क्रिश्चियन टोपोग्राफी जो है ये आपकी कॉस्मोस के द्वारा लिखी गई बुक है आपकी क्रिश्चियन टोपोग्राफी, ठीक। तो होपफुली आप लोग को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। आप लोग आंसर जो है चैट बॉक्स पे आ, लिखते रहिए, जो भी ऑप्शंस हैं आपको उससे पता चलेगा कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं या क्या गलत है, तो आप उससे ज़्यादा चीज़ों को याद रखेंगे, ठीक है, तो जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। नेक्स्ट है द PHILOSOPHY ऑफ पॉसिबिलिज्म, यानी जो प्रत्यक्षवाद, सॉरी जो पॉसिबिलिज्म है, ठीक है, जो संभाव आपका संभववाद का सिद्धांत है वो किसके द्वारा दिया गया है, किस स्कूल से आया है पॉसिबिलिज्म का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो हमने डिटर्मिनिज्म पढ़ा है, ठीक है, हमने पॉसिबिलिज्म पढ़ा है, नियो डिटर्मिनिज्म पढ़ा है, स्ट्रक्चरल बिहेवियरलिज्म, ऐसे पॉजिटिविज्म को आपका क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन, तो उसी में एक पॉसिबिलिज्म है। जो पॉसिबिलिज्म है ये आपका फ्रेंच स्कूल से आया हुआ है, फ्रांस से आया है, जिसको लुशियन डे फैब्रे ने सबसे पहली बार दिया और बाद में इसको विदाल दे ला ब्लेशे ने इसको आगे फॉरवर्ड किया है या इसको डिटेल में बताया है, ठीक है, जो कि आपके डिटर्मिनिज्म या एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म के कंट्रास्ट पे आया है, उसके अगेंस्ट पे आया था, उसके क्रिटिसिज्म पे आया है, ठीक। तो ये आपको फ्रेंच स्कूल से, और ये क्वेश्चन काफी रिपीट होता है। नेक्स्ट आपको मैच दी फॉलोइंग है, इसमें मैच दी फॉलोइंग जो चीजें आ रही हैं, मैच दी फॉलोइंग है या आपको which one is correct incorrect, तो इसमें जो है सारे आंसर आने से ज़्यादा बेटर है कि हम एलिमिनेशन मेथड्स को लगा सके, ठीक है। एलिमिनेशन एलिमिनेशन मेथड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक। तो यहाँ पे क्या है आपका जो कॉस्मॉस बुक है जो बहुत ही कॉमन है, मैंने आपको बोला है कि कॉस्मॉस जो आती है अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट की, जिन्होंने आ, पेरू करंट के बारे में बात कही है, पेरू करंट को इसलिए हम हम्बोल्ट करंट भी कहते हैं। कॉस और क्या है आपका एवी हम्बोल्ट के बारे में, पहले तो ये जर्मन उस जर्मनी से है, ठीक है, दूसरी थे, ठीक। दूसरी चीज क्या है, इन्होंने कॉस्मोग्राफी और यूरेनोग्राफी की बात की है, ठीक। ये भी क्वेश्चन आता है कि किसने कॉस्मोग्राफी और यूरेनोग्राफी में चीजों को डिवाइड किया, तो वो भी एवी हम्बोल्ट है, ठीक है। तो एवी हम्बोल्ट के द्वारा ये कॉस्मोस बुक लिखी गई है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए कि ए का सेकंड ऑप्शन किस किस में दिया गया है, ठीक है। तो इसमें आपके दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे, ठीक, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे। अब बचते हैं दो ऑप्शन।
अगर अब आपको दूसरा कुछ भी पता है, मान लेते हैं कि आपने क्या कहते हैं हार्टलैंड थ्योरी पढ़ी है, ठीक है, डेमोक्रेटिक आइडियल्स एंड रियलिटी जो है आपको एच जे मैकिंडर के द्वारा दी गई है, 1919 में जो बुक आई है, तो democratic ideals and reality H J Mackinder के द्वारा दी गई है, ठीक है। वहीं पे आपको GEOGRAPHY ऑफ पीस है वो आपकी रिमलैंड थ्योरी जिन्होंने दी है निकोलस स्पाइकमैन ने, उनके द्वारा आई है, ठीक। तो यहाँ पे आप देखिए डी का फर्स्ट किसमें दिया है, ठीक। तो अब आपके पास एक ऑप्शन है वो है ये, ठीक। तो सी ऑप्शन जो है ये यहाँ पे सही हो जाएगा। जो पल्स ऑफ एशिया है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एल्सवर्थ हंटिंगटन के द्वारा दिए गए है, और जो आपकी ग्रिंडिस दे क्लिमेकोंडे है ये व्लादिमीर कोपेन के द्वारा दी गई बुक है, ठीक। तो ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे जो टोपो शीट से क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो टोपो शीट से क्या है, the quarter degree, quarter degree मतलब 15 मिनट 15 मिनट लैट लॉन्ग के डिफरेंस में जो इंटरवल पे बना हुआ टोपो शीट है, जो कि आपको सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा निकाला जाता है, ये किस स्केल पे, किस मापनी पे बनाया जाता है, ठीक है। तो आपको मिलियन शीट है जो one is to one million पे बनती है, ठीक है। फिर आपकी वन डिग्री शीट है जो one is to two lakh fifty thousand पे बनती है, तो अभी हम उसको देखेंगे। तो जो आपका फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन मिनट पे बनती है, ठीक है, फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन पे बनती है, ये आपकी one is to fifty thousand, एक अनुपात पचास हजार के मापनी पे बनाई जाती है, स्केल पे बनाई जाती है। इसी से एक क्वेश्चन और है कि पूछता है कि जो टोपोशीट आपको one is to fifty thousand के स्केल पे बनती है उसमें कंटूर इंटरवल कितना होता है, तो वो आपको याद रखना है कि जो one is to fifty thousand के स्केल पे बनाई जाती है वो आपकी कंटूर इंटरवल उसमें ट्वेंटी मीटर का होता है, ठीक। तो ये आपको वहां से ध्यान रखना है। अभी हम नेक्स्ट स्लाइड देखेंगे जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले, ठीक है, आपको टोपो शीट की अगर बात करें तो इंडिया में जो सर्वे ऑफ इंडिया है जिसकी क्या है स्थापना सत्रह सौ सड़सठ देहरादून में हेडक्वार्टर है वहां पे हुई, ठीक, 1767 में। उसके बाद क्या है, टोपो शीट दो सीरीज में आती है, ठीक। सर्वे ऑफ इंडिया टोपो शीट दो सीरीज में पब्लिश करता है, एक जो है वो वर्ल्ड पे है और एक इंडिया और एडजेसेंट कंट्री है, ठीक है। जो वर्ल्ड पे है वो क्या है आपकी, वर्ल्ड पे जो आती है वो आपकी one is to one million पे या एक अनुपात दस लाख पे आती है, ठीक है, एक अनुपात दस लाख या एक अनुपात ढाई लाख पे। वहीं पे जो इंडिया और एडजेसेंट कंट्री है वो आपकी क्या है, वो किस पे आती है, तीन उस पे स्केल है मेनली, एक one is to two lakh fifty thousand, एक one is to fifty thousand, एक one is to twenty five thousand, main ये है, ठीक। तो यहाँ पे हम समझेंगे जो मिलियन शीट है आपकी वो one is to one million पे बनी हुई है, दस लाख पे, जो फोर फोर डिग्री के इंटरवल पे बनती है और इस पे कंटूर इंटरवल पाँच सौ का है, ठीक।
वहीं पे डिग्री शीट या क्वार्टर इंच शीट है जो one is to two lakh fifty thousand पे है, इस पे जो इंटर एक्सटेंशन है वो वन वन डिग्री के इंटरवल पे बनाते हैं और यहाँ पे कंटूर इंटरवल सौ मीटर का है, ठीक। फिर क्वाड्रेंट हाफ डिग्री या हाफ इंच शीट कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, इस पे ये one is to one lakh है, ठीक। ये आपकी थर्टी मिनट थर्टी मिनट पे बनती है फिफ्टी मीटर के इंटरवल पे, जबकि जो क्वेश्चन पूछा गया है वो 15 मिनट शीट पूछी गई है one is to fifty thousand, एक अनुपाते पचास हजार के उस पर बनाई जाती है, जिसपे कंटूर इंटरवल 20 मीटर का होता है, ठीक। ये आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट ये आपकी स्लाइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी प्रैक्टिकल से है जो आपके सर्वे टेक्निक से है, ठीक है। Which one among the following instrument used in the plane table survey. Plane table survey जो मैंने आपको पढ़ा है, चैन टेप है या प्लेन टेबल सर्वे है, तो उसमें जो आपका नॉर्थ साउथ लाइन है, जो आपकी शीट है, उसमें हम नॉर्थ साउथ लाइन जो है वो किसके हेल्प से ड्रॉ करते हैं, ठीक। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे सिंपल से जो है नॉर्थ साउथ की बात कर रहे हैं तो हम कंपास का ही यूज करेंगे, ठीक। जो आपका ट्रफ कंपास है उसको हम यूज करते हैं नॉर्थ साउथ लाइन बनाने के लिए, ठीक। ये एक क्वेश्चन हो गया। अब ये तो आएगा नहीं, कोई जरूरी नहीं है, तो क्या आएगा एक, ठीक है, आप लोग लिखिए इसका सही आंसर क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है आपका, ये हो गया ट्रफ कंपास, ठीक। अब दूसरी चीजें हैं कि हमें ये पता होना चाहिए कि स्प्रिट लेवल किस लिए होता है, एलिडेट किस लिए होता है और प्लम बॉब किस लिए यूज होता है, ठीक। तो प्लम बॉब कुछ नहीं है, सिंपल सा है, मान लो ये आपकी टेबल है, ठीक, और इसको क्या है आपको सेंटर जब करना है, इसको सेंटर करना है सरफेस से, तो इसके लिए हम यहाँ पे एक प्लम बॉब को हैंग करते हैं, ठीक है, और उसकी सेंटरिंग, सेंटरिंग करने के लिए आपका प्लम बॉब यूज होता है, ठीक है, ठीक। सेंटरिंग करने के लिए प्लम बॉब का इस्तेमाल किया जाता है। वहीं आपका जो स्प्रिट लेवल और एलिडेड है वो किस लिए होता है, तो एलिडेड जो है आपका वो आई साइट जो है, ठीक है, जो आपका लाइन ऑफ साइट है उसके लिए यूज करते हैं हम एलिडेड, ठीक है। तो आपके एलिडेड जो है लाइन ऑफ साइट को देखने के लिए होता है। वहीं पे स्प्रिट लेवल जो है वो किस लिए यूज होता है, लेबल करने के लिए, ठीक है, कि टेबल हमारी लेबल्ड है कि नहीं, बिल्कुल फ्लैट है कि नहीं। इसमें एक ऐसा बबल होता है, ठीक है, जो ये सेंटर में अगर आ जाता है तो हम मानते हैं कि टेबल हमारी बिल्कुल लेबल्ड हो चुकी है। तो लेबलिंग के लिए हम यूज करते हैं स्प्रिट लेवल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि जो ड्यूरेंड लाइन है, ठीक है, जो ड्यूरेंड लाइन है आपकी वो किसके बीच में है, ठीक है। तो हमने इंडियन GEOGRAPHY पढ़ने पे सबसे पहला ही जो सेक्शन पढ़ा है लोकेशन को लेकर, तो इंडिया और एडजेसेंट कंट्री सेवेंथ की एनसीईआरटी से चालू हो जाता है ये सारी चीज़ें। तो ड्यूरेंड लाइन किसके बीच में है आपकी, यहाँ पे आपको पता है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में आपकी ड्यूरेंड लाइन है। यहाँ पे इंडिया और अफगानिस्तान नहीं दिया है तो हम उसमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान मार्क करेंगे, ठीक। वहीं पे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में आपकी रेड क्लिफ लाइन है, ठीक। अब हम और देख लेंगे क्या क्या लाइंस हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रेड कलर से बनाई गई है, ये आपकी जो है, ठीक, ये जो है, ये आपकी क्या है, ये आपकी यहाँ पे मेंशन की गई है कि ये रेड क्लिफ लाइन है। सेम आपकी इंडिया और बांग्लादेश के बीच में भी क्या है, आपकी रेड क्लिफ लाइन है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर इंडिया और चाइना के बीच में आपको ये जो है वो आपकी मैकमोहन लाइन है, ठीक। फिर ड्यूरेंड लाइन जो है ये आप देख सकते हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच, प्लस यहाँ इंडिया का भी टच है, ठीक। तो इंडिया और पाकिस्तान, सॉरी अफगानिस्तान और इंडिया के बीच में भी आपकी ड्यूरेंड लाइन आती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको डेफिनेशन दिया गया है, ठीक है। क्या डेफिनेशन है, रीड करिए और आंसर बताइए इसका कि क्या होगा, ठीक। ये एनसीईआरटी में दी गई है डेफिनेशन, एनसीईआरटी में दो लोगों की डेफिनेशन दी गई है GEOGRAPHY से रिलेटेड, वो आपको यहाँ पे बताना है, ठीक। क्या लिखा है, geography is concern to provide accurate, orderly and rational description and interpretation of the variable character of earth surface, it was stated by. तो ये जो डेफिनेशन है ये आपकी रिचर्ड हार्टसोन के द्वारा दी गई है, ठीक है। जो आपके रिचर्ड हार्टसोन है उनके द्वारा ये डेफिनेशन दी गई है, ये आपको याद रखना है। आपको यहाँ से देख सकते हैं डेफिनेशन है, ये इमैनुअल कैंट के द्वारा दी गई हुई डेफिनेशन आपको ली है। It is a study of the earth, ठीक है। ये रिचर्ड हार्टसोन के द्वारा है जो क्वेश्चन पूछा गया था, और ये एडवर्ड जे टैफे के द्वारा दी है, जिन्होंने ट्रांसपोर्टेशन पे वर्क किया है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which one of the following is not a type of coal. इनमें से कोल का प्रकार कौन सा नहीं है, ठीक है। तो कोल की अलग अलग ओर्स होती हैं, तो कोल की ओर कौन सी नहीं है ये हमें बताना है। तो यहाँ पे आपका सिंपल है, आपका बिट्यूबिनस, पेट, एंथ्रासाइट, ये तीनों क्या है, ये आपके कोल के टाइप हैं। जबकि जो लिमोनाइट है ये क्या है, आयरन ओर है, ठीक। हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, सिडराइट, लिमोनाइट, ये सारे आयरन ओर है, कोल के ओर नहीं है। और आपको यहाँ पे यही फाइंड आउट करना है, तो आपका सी ऑप्शन जो है वो सही है। नेक्स्ट पूछ रहा है जो विश्वेश्वरैया आयरन प्लांट है, आयरन स्टील लिमिटेड है, वो कहाँ पे है? तो सिंपल विश्वेश्वरैया जो है वो आपका कर्नाटक पे है, ठीक। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपको मैच दी फॉलोइंग है जो जियोमॉर्फोलॉजी से पूछा गया है, आपको यहाँ पे बताना है, ठीक। सब लोग आंसर देते रहिए, है ना। तो यहाँ पे क्या है, आपके जियोमॉर्फोलॉजी से लेकर अगर हम बात करें, ठीक है, तो अब आप इसको बताइए कि कहाँ पे होगा, ठीक। तो आपका जो डिमोइजल है, ठीक है, कोई भी एक पिक कर लीजिए। डिमोइजल हम सबको पता है, डिमोइजल कहाँ पे है, एओलियन लैंडफॉर्म पे बनता है, मतलब विंड से रिलेटेड है, ठीक। तो आप डी का फर्स्ट मार्क करिए और देखिए डी का फर्स्ट किसमें, एक ही ऑप्शन है वो, सॉरी एक मिनट, हाँ ए का फर्स्ट मार्क करिए और देखिए ए का फर्स्ट किसमें दिया है। तो दो ऑप्शन है हमारे पास, एक तो ये एलिमिनेट हो जाएगा प्लस आपका ये एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है, ए का फर्स्ट हो गया। फिर क्या है आपका, जैसे बजाडा है और पोलजे है, पोलजे आपको पता है कहाँ पे है, ये आपके ग्राउंड वाटर पे बनता है, है ना। तो ये आपको यहाँ से देखना है, ठीक। तो ये चीजें हैं आपको यहाँ पे, ठीक है, ये हो गया आपका यहाँ पे, अ, पोल्जे जो है ग्राउंड वाटर पे आ गया। डी का फोर देखिए तो आपके पास क्या कहते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन है जो लास्ट ऑप्शन है, ठीक है, ये ठीक डी का यहाँ पे डी का फोर दिया गया है तो आप इधर से मार्क करेंगे तो ए का फर्स्ट हो गया, फिर बी कोरी जो है वो ग्लेशियर पे है और बजाडा जो है वो रिवर पे है। वैसे बजाडा जो बनता है मैं आपको बताऊं एओलियन लैंडफॉर्म पे है, पर एओलियन फ्लूवियल लैंडफॉर्म है बजाडा, ठीक, तो इसलिए वो रिवर पे उन्होंने दिया है, अदरवाइज वो एओलियन, अ, फ्लूवियल लैंडफॉर्म है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोबेबिलिज्म का कॉन्सेप्ट किसने दिया, पहले भी हमने ये पढ़ा है, ठीक, पहले पॉसिबिलिज्म पूछा है, ठीक है, अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है आपको प्रोबेबिलिज्म। प्रोबेबिलिज्म का जो कॉन्सेप्ट है ये किसके द्वारा दिया गया है, ये हम लोगों ने पढ़ा है कि जो आपके ओ एच के स्पेट है उनके द्वारा ये प्रोबेबिलिज्म का कॉन्सेप्ट दिया गया है, ठीक, प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा है, पहले पॉसिबिलिज्म था, ठीक, तो अब आपको ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, uh, who among the following scholar of ancient period regarded as the Caspian as an inland sea, किसने कैस्पियन सी को इनलैंड सी बताया है, निम्नलिखित में से आपको बताना है। तो अर-, अरब ज्योग्राफर है वो है आपके यहाँ पे देखेंगे जो आपके हेकेटियस हैं, इन्होंने आपको क्या है, अ, आपको, अ, कैस्पियन सी को एक, अ, क्या कहते हैं इनलैंड, अ, सी बताया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सी फ्लोर स्प्रेडिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो किसके द्वारा दिया गया है, तो जो सी फ्लोर स्प्रेडिंग है तो वो आपके हैरी हेस के द्वारा दिया गया है, ठीक है। तो होपफुली आपको समझ में आ रहा है, अगर आ रहा है तो आप, अ, टेक्स्ट बॉक्स पे, चैट बॉक्स पे हाँ लिख सकते हैं, ठीक है।
प्रकाश
ठीक, सभी लोग समझ में आ रहा है, होपफुली आ रहा होगा।
अरे मारने मत भाई तो मार्क्स बड़ा
ओके ओके ठीक। नेक्स्ट क्या है, यहाँ पे पूछा है which of the following river is the right bank tributary of Ganga river. Ganga नदी की जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, वो कौन सा है, ठीक। तो जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है आपको पता है गंगा की ये सारी ट्रिब्यूटरी है, राइट बैंक में कौन सी है, वो है आपकी यहाँ पे सोन, जो दाहिने हाथ से गंगा पे जुड़ती है, ठीक। अब हम यहाँ पे मैप देखेंगे और समझ में आएगा हमें, या आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक, अ, यहाँ पे आप देखेंगे ये क्या है, सोन है जो आपको राइट हैंड साइड से इस पे जाके मिल रही है, ठीक है, जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे आप रामगंगा देख सकते हैं, ठीक, ये, अ, घाघरा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the coastal plain in Maharashtra is known as, जो कोस्टल प्लेन है आपके जो तटीय, अ, मैदान है वो आपको महाराष्ट्र के रीजन में किस नाम से जाने जाते हैं, ठीक। तो आपको पता है जो कोस्टल प्लेन है महाराष्ट्र में उसको हम कोंकण के नाम से जानते हैं, कोंकण कोस्टल प्लेन कहते हैं। जबकि जो उत्कल है वो आपको उड़ीसा में, कन्नड़ जो है वो कर्नाटक में, मालाबार जो है वो आपको किधर मिलेगा, केरला में, ठीक, कोरोमंडल तमिलनाडु में।
यहाँ पे देख सकते हैं कोंकण जो है वो आपका महाराष्ट्र में है, ठीक। मालाबार केरला कोस्ट पे है, ठीक। कोरोमंडल तमिलनाडु जहाँ पे नॉर्थ ईस्ट रेनफॉल देखने को मिलती है, ठीक। ये फिर ये नदन सिरकर है आंध्रा पे और उत्कल प्लेन है जो उड़ीसा में है, ठीक है। तो ये कोस्टल प्लेन है जिसमें टोटल कोस्टल लाइन कितनी है इंडिया की, पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छह किलोमीटर, seven five one six point six kilometre. वहीं पे मेन लैंड में कितनी है, सिक्सटी वन हंड्रेड किलोमीटर, इकसठ सौ किलोमीटर, ठीक। तो ये भी क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बैरन आइलैंड जो है, जो आपकी एक एक्टिव वॉल्केनो है, भारत की एक एक्टिव वॉल्केनो है बैरन आइलैंड, वो कहाँ पे इस, आपको लोकेटेड है। तो बैरन लैंड जो है वो आप सबको पता है। यहाँ पे हम नेक्स्ट मैप देखेंगे, आप लोग इसको टेक्स्ट बॉक्स चैट पे लिख सकते हैं क्या ऑप्शन है इसका, ठीक। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे तो ये आपका यहाँ पे ये अंडमान, ठीक है, अंडमान ग्रुप ऑफ आइलैंड में ये आपका बैरन आइलैंड है, ठीक। ये बैरन है, यहाँ पे नारकोंडम है, ठीक। ये तो आपको यहाँ से पूछा गया है, तो आप देखेंगे यहाँ पे जो अंडमान ग्रुप ऑफ आइलैंड है उसमें आपको बैरन आइलैंड देखने को मिलता है। वहीं पे पूछा है नेक्स्ट क्वेश्चन इंडियन GEOGRAPHY से ही पेनिनसुलर प्लेट्यू की, मतलब जो प्रायद्वीपीय पठार है, भारत का प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, हाईएस्ट पीक, हाईएस्ट पीक कौन सी है, तो जो हाईएस्ट पीक है वो है अनाईमुडी, जो कि अनाईमलाई रेंजेस में लाई करती है, ठीक। हम यहाँ पे देखेंगे पूरी लिस्ट दी गई है आपको। जो वेस्टर्न घाट है, ठीक है, जो पेनिनसुलर इंडिया का पार्ट है, तो इसकी जो हाईएस्ट पीक है वो अनाईमुडी है, जो कि आपकी कहाँ है, अनाईमलाई हिल्स पे, ठीक। अनाईमुडी जो कि आपके केरला और तमिलनाडु के बीच में, केरला कर्नाटक तमिलनाडु के बीच में। वहीं सेकंड हाईएस्ट वो है डोडा बेटा। अरावली की सबसे हाईएस्ट पीक गुरु शिखर, विंध्यन रेंज की सबसे हाईएस्ट पीक सद्भावना पीक या जिसको गुडविल पीक भी कहा जाता है। सतपुरा की हाईएस्ट पीक धूपगढ़ है जो कि आपको पचमढ़ी मध्य प्रदेश में है, और फिर अमरकंटक है, ठीक। ईस्टर्न घाट में आपका जिंदागोड़ा और महेंद्रगिरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे स्लोप से रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत ही इजी है, आपको एनसीईआरटी से ही है ये भी। तो क्या है आपको यहाँ पे अगर कुछ भी पता है, आप जैसे जेंटल स्लोप को कंसीडर करते हैं, जेंटल स्लोप में हम जानते हैं जब जब हम कंटूर लाइंस बनाते हैं और स्लोप जेंटल होता है तो क्या होता है आपको कि वहां पे स्पेसिंग ज़्यादा होती है, कंटूर लाइंस के बीच में स्पेसिंग काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है, जब जेंटल स्लोप है। तो आप यहाँ पे देखेंगे जो ए है उसका ऑप्शन फोर्थ हो जाएगा, ठीक, placed widely apart, contour lines के बीच में स्पेस काफ़ी ज़्यादा होगा। जबकि जब स्टीप स्लोप है, जब ढाल खड़ी ढाल होती है, ढाल बहुत ज़्यादा होती है, तो आपको कंटूर लाइंस बहुत तेज़ी से देखने को मिलते हैं और वो क्लोजली स्पेस्ड होते हैं, बहुत पास पास बने होते हैं, ठीक। अब आप देखिए कि ए का फोर्थ किस में है और बी का थर्ड ऑप्शन किसमें है, और वो आपका ऑप्शन ए ही है, ठीक। फिर कॉन्वेक्स है, कॉन्वेक्स में आपको widely spaced in the upper part and closely spaced in the lower part, मतलब जब कॉन्वेक्स स्लोप होगी, ठीक है, अवतल और उत्तल जो है आपको कॉन्वेक्स स्लोप होगा तो क्या है आपको जो कंटूर लाइंस है वो काफ़ी दूर दूर होंगी अपर पार्ट में, लेकिन लोअर सेक्शन में वो क्लोजली क्लोजली प्लेस्ड है, जबकि कॉन्केव में ये आपके अपोजिट है, ठीक है। इसको हम लोग समझेंगे यहाँ से, ठीक। ये आपका जेंटल स्लोप है, यहाँ पे देख सकते हैं स्पेस कितना ज्यादा है, ठीक है, ये स्पेस ज्यादा है, जेंटल स्लोप है। जबकि स्टीप स्लोप जब होती है, जब खड़ी ढाल होती है, तो ये बहुत ही पास पास कंटूर लाइंस बने होते हैं, ठीक, ये आपकी स्टीप स्लोप की कंडीशन होती है। जबकि कॉन्केव में देखेंगे तो क्या हो रहा है आपको, आ, ये आपको यहाँ पे सेंटर की तरफ क्लोजली स्पेस्ड है, बाहर की तरफ ये आपके जेंटली स्पेस्ड है। जबकि यहाँ आपको अपोजिट कंडीशन होगी कॉन्वेक्स में, सेंटर की तरफ या हाई की तरफ या आपको ज्यादा हाई ज़्यादा हाई एलिवेटेड रीजन की तरफ ये आपको वाइडली स्पेस्ड है और लोअर सेक्शन में ये क्लोजली स्पेस्ड है, ठीक, यही आपसे पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये काफ़ी बार आता रहता है। तो हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है, ठीक है, जो आपके कुछ कुछ हिली रीजन्स के लिए, जैसे जो आ, पहले जो उत्तर प्रदेश का हिली रीजन था जो अब उत्तराखंड है, ठीक, और वेस्ट बंगाल का दार्जिलिंग रीजन, ठीक है, तो इस तरीके के जो हिली रीजन है या नीलगिरी है, तो इसके लिए हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम आया, ठीक। हिल एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो fifth year five plan, fifth five year plan पे आया था, ठीक है, जो पांच, पांचवी पंचवर्षीय योजना थी, फाइव ईयर प्लान था, उसमें आया था, ठीक। फिर कह रहा है सेंसस ऑफ इंडिया दो हज़ार ग्यारह, 2011 की जनगणना के मुताबिक किस राज्य में सबसे कम जनसंख्या है, मतलब उसके मुताबिक सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग लोवेस्ट पॉपुलेशन आपको बताना है, तो सबसे कम जनसंख्या है वो है आपकी सिक्किम में, ठीक, और सबसे ज्यादा है उत्तर प्रदेश में, ठीक है, तो आपका बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which one of the following region the extensive commercial grain cultivation is not practised, ठीक, यहाँ पे पूछ रहा है वो कौन सा रीजन है इन चार ऑप्शंस में जहां पे आपको क्या है extensive commercial grain cultivation practice नहीं किया जाता है। तो एक्सटेंसिव ग्रेन कल्टीवेशन कहाँ पे प्रैक्टिस होता है, जहाँ पे बहुत बड़े बड़े फार्म्स हैं, मतलब कि बहुत जमीनें हैं लोगों के पास, ठीक, बहुत ही मैकेनाइज्ड वे में हो रहा है, मशीन्स का यूज कर रहे हैं, वहाँ पे लेबर जो है, मैन पावर जो है, जो आ, वो है क्या है आपका कम है, ठीक। तो ऐसे कौन से रीजन है जो आपके मिड लैटिट्यूड में जो ग्रासलैंड वाले रीजन है, जो घास के मैदान के क्षेत्र हो, वो चाहे यूरो वो यूएसए में, अमेरिका में चाहे प्रेरीज हो, यूरेशिया में स्टेपीज हो, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स हो, साउथ अफ्रीका में वेल्ड्स हो, और आपका पम, पंपाज हो अर्जेंटीना में, जो भी आपके मिड लैटिट्यूड टेम्परेट रीजन है वो सब जगह वहां पे आपको क्या है एक्सटेंसिव कॉमर्शियल ग्रेन कल्टीवेशन हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं यूरेशियन स्टेपीज, ये भी ग्रासलैंड है तो यहाँ पे होगा।
ऑस्ट्रेलियन डाउन्स में भी होगा क्योंकि ये भी ग्रासलैंड है। पंपास ऑफ अर्जेंटीना ये भी ग्रासलैंड है, इसमें भी होगा। जो अमेजन बेसिन है ये आपकी कोई ग्रासलैंड नहीं है और यहाँ पे extensive commercial grain farming practice नहीं की जाती है और यही वो आपसे पूछ रहा है। ठीक, तो इस क्वेश्चन के साथ आपको ये ध्यान रखना है कि कहाँ पे किस ग्रासलैंड को क्या बोलते हैं, वो ट्रॉपिकल है या वो टेम्परेट है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following South American country is a member of OPEC. निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण अमेरिका का देश है जो ओपेक का मेंबर है? ठीक, तो ओपेक में जो इन चार ऑप्शंस में हम देखेंगे तो जो आपके मेंबर है जो कंट्री वो है आपकी वेनेजुएला। ठीक, वेनेजुएला जो है वो ओपेक का मेंबर है in South African, South American countries में। मैंने आपको ये पढ़ाया है प्रॉपर वेनेजुएला को लेकर, आप वहां से देख सकते हैं। यहाँ पे आपको दिया है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो हैं और सिक्किम को इंक्लूड करते हुए कि उनकी टोटल पॉपुलेशन कितनी है और ये लोवेस्ट है। ठीक, तो यहाँ पे देखेंगे सिक्किम का क्या है, आपको सबसे कम जनसंख्या है। ठीक, छह लाख दस हजार पाँच सौ सतहत्तर। ठीक, तो लोवेस्ट पॉपुलेशन आपकी यहाँ से देख सकते हैं सिक्किम का है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपका द लार्जेस्ट नंबर और concentration of Jain population in India. ठीक है, आपको रिलीजन अभी मैंने पहले भी पढ़ाया, आज भी हाल ही में पढ़ाया है आपको रिलीजन्स को, रिलीजन को लेकर। तो सबसे ज़्यादा जो आपको पहले तो ये ध्यान जाइए कि आपको जो पॉपुलेशन परसेंटेज है लगभग 79.8% या 80% मान लीजिए जो हिंदू पॉपुलेशन है, फिर आपके मुस्लिम पॉपुलेशन है, फिर फिर आपके क्रिश्चियन है, ठीक है, सिख हैं। तो इस तरीके से मैंने आपको फिर बुद्धिस्ट और जैन वगैरह पढ़ाया है। ठीक, यहाँ पे लेकिन क्वेश्चन है कि जैन पॉपुलेशन में से किस राज्य में सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन है जैन पॉपुलेशन का, तो वो आपका महाराष्ट्र है जहाँ पे जैन पॉपुलेशन का नंबर सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट है गुजराती और असमीज लैंग्वेज जो है, असमीज है जो गुजराती है, वो किस लैंग्वेज फैमिली में आती है, जो आपका लिंग्विस्टिक फैमिली ग्रुप है उनमें से किस में से आती है, किस निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत आती है। तो हमने चार तरीके के पढ़े हैं।
हाँ सुरेश जी कह रहे हैं पता चला
हाँ आप बताइए कि ये किस में आपको आएगा। ठीक, चार क्या नाम है पहले तो वही पता होना चाहिए। ठीक है, फिर गुजराती और असमी किस ग्रुप में आएगा ये आपको बताना है। सभी लोग मैं देख रहा हूँ कौन मैसेज कर रहा है।
एक हाँ हाँ हाँ
ए पहला आया है ए ऑप्शन, ठीक है, सी सी ए, ठीक, एक लोग एक ही बार मैसेज करिए मैं देख लूंगा।
गांधी नगर वाला
हाँ थोड़ा जल्दी थोड़ा जल्दी।
और जो मेन जे आर एस वाला पे। हाँ है। अच्छा ज़्यादा छूटा।
ओके, तो यहाँ पे जो गुजराती और असमीज है ये आपकी क्या है, ये आपके, अ, इंडो आर्यन ग्रुप में आती है, इंडो आर्यन फैमिली ग्रुप में आती है, ठीक। इसको हम लोग ध्यान से देखेंगे, ये आपको दिया गया है, ये तो आपको दिया गया है जैन पॉपुलेशन, ठीक, अ, जो महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा है। वहीं पे अगर बात करें फैमिली, लिंग्विस्टिक फैमिली ग्रुप की बात करें, जो कि चार ग्रुप है, इसमें जो इंडो आर्यन है, यहाँ पे आप देखेंगे जो सबसे ज़्यादा लैंग्वेजेस है वो इंडो आर्यन में है, और यहाँ पे ही आपको क्या है, गुजरात है यानी गुजराती, और यहाँ पे असम जो है असमीज, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से जानना है। और भी कुछ है जहाँ पे असमीज को रखा है पर गुजरात को कहीं और नहीं रखा होगा होपफुली। तो आपका जो इंडो आर्यन है यहाँ पे ये गुजरात और असमीज को इंक्लूड करती है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अ, जो कि सेटलमेंट से रिलेटेड है, और क्वेश्चन कह रहा है कि develop at the place where two road converge on the third one, मतलब कि दो रोड्स हैं, दो रोड हैं, मान लो आपकी एक रोड ये है, एक रोड ये है, ये कन्वर्ज हो रही है किसी एक रोड पे, ये तीसरी रोड है, ठीक, ये तो ये किस तरीके का शेप बनाएँगे, तो ये वाई शेप्ड बन सकता है, ठीक है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये वाई शेप्ड क्या है, सेटलमेंट तैयार हो सकता है इस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है in terms of the percentage schedule caste, आज ही पढ़ा है हमने कि अगर हम एससी पॉपुलेशन की बात करते हैं, अनुसूचित जाति की बात करते हैं, शेड्यूल कास्ट टोटल कितने, टोटल परसेंटेज कितना है, 8.6%। 2001 में ये थे, अगर मैं बात करूँ 2001 के पॉपुलेशन और 2011 में, ठीक, तो 2001 में ये 8.2% थे टोटल पॉपुलेशन का, जबकि 2011 में ये 8.6% है, ठीक। ये चीज हमने पढ़ रखा है। सबसे ज्यादा जो पॉपुलेशन है शेड्यूल कास्ट का परसेंटेज जो है वो है आपका पंजाब में, ठीक, लगभग 32%, 31 पॉइंट समथिंग है, 31 पॉइंट या आप 32 कंसीडर कर लीजिए। सबसे ज्यादा जो, अ, शेड्यूल कास्ट अनुसूचित जनजाति है वो आपको पंजाब में है, ठीक। फिर हरियाणा भी है, दिल्ली है, चंडीगढ़ है, वो पूरा रीजन जो है वो आपको वहां पे शेड्यूल कास्ट प्रपोर्शन सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, ठीक। नेक्स्ट क्या है आपका, global warming can be control by, ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, इस पे ऐसा कुछ है नहीं। जो ग्लोबल वार्मिंग है उसको हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, तो सिंपल एफॉरेस्टेशन करके, फॉरेस्ट लगा के, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन सिक्स क्लास के बच्चे लिख देते हैं ऐसे में ना। तो ग्लोबल वार्मिंग को क्या है हम कैसे कर सकते हैं, बाय रिड्यूसिंग डिफॉरेस्टेशन। हम डिफॉरेस्टेशन जो हो रहा है, जो वनों का कट काट रहे हैं, उसको हम अगर रोकते हैं तो हम, अ, ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक। तो आपका यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी, जो आपके ज्योग्राफिकल रीजन है, जो बायो ज्योग्राफिकल रीजन है इंडिया के, उनमें जो सबसे ज़्यादा रिच है बायोडाइवर्सिटी रिच रीजन कौन सा है, तो वो है आपका ईस्टर्न हिमालय, जिसको हम पूर्वांचल कह देते हैं, और वेस्टर्न घाट, ठीक। ये आपके सबसे बायोडाइवर्सिटी में रिच रीजन है इंडिया के। नेक्स्ट है चिपको मूवमेंट, जो आपको पता है, तो चिपको मूवमेंट कहाँ पे आपको स्टार्ट हुआ, उत्तराखंड वगैरह पे, और ये क्या है, फॉरेस्ट रिलेटेड है, ठीक है, फॉरेस्ट को बचाने के लिए किया गया था।
Then rain shadow area और इन्वर्जन ऑफ रेनफॉल की स्थिति आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? तो रेन शैडो का कॉन्सेप्ट कहाँ है? रेन शैडो जो है आपको वो आपको ओरोग्राफिक रेनफॉल पे, जहाँ पे आपके मान लो, ठीक, ये कोस्ट है, यहाँ पे वेस्टर्न घाट है, यहाँ पे जो रेनफॉल होगी, ठीक है, यहाँ पे जो रेनफॉल होगी वो क्या होगी? ओरोग्राफिक। क्यों? क्योंकि ये वेस्टर्न घाट एक बैरियर की तरीके से वर्क कर रहा है और इसके कारण यहाँ पे रेनफॉल हो रही है, ये ओरोग्राफिक रेनफॉल है। वहां पे ही रेन शेडो का कॉन्सेप्ट आता है, जैसे मैंगलुरु और बेंगलुरु, ठीक, मैंगलुरु में बहुत ज्यादा बारिश है क्योंकि वो वेस्टर्न घाट के वेस्ट में है, और जबकि बेंगलुरु में आपको बारिश कम है क्योंकि वो आपके ईस्ट पे है, वहां पे रेन शेडो का कॉन्सेप्ट लगता है। ठीक, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वही फिर से रिपीटेड, क्रिस्टेलर, क्रिस्टेलर की थ्योरी, सेंट्रल प्लेस थ्योरी बहुत बार हमने पढ़ लिया, जिन्होंने सदर्न जर्मनी पे काम किया है और वहां पे तीन के की बात कही है, K is equals to three, K is equals to four और के इज इक्वल्स टू सेवन, यही कुछ बात कही है। थ्री मतलब क्या रखा है उन्होंने? मार्केट, ठीक। फोर क्या रखा है? फोर जो है वो है आपका ट्रांसपोर्ट, या जिसको ट्रैफिक भी लिखते हैं, ठीक है, ट्रैफिक या ट्रांसपोर्ट। और सेवन क्या है? वो है आपका एडमिनिस्ट्रेटिव, ये, ठीक। तो K is equals to three, four और सेवन। तो जो K यहाँ पे क्या पूछा है, K is equals to four, तो K is equals to four मतलब है ट्रैफिक, ट्रैफिक या ट्रांसपोर्ट, ठीक, सिंपल सा ये यहाँ पे दिया गया है, ठीक। ये आपको क्रिस्टेलर के कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन है, जो एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कैसे आता है ये मैंने आपको बढ़ाया है, ठीक। फिर वॉन थ्यूनन मॉडल है एग्रीकल्चरल लैंड यूज के बारे में जिन्होंने बताया है। तो जो वॉन थ्यूनन का मॉडल है एग्रीकल्चरल लैंड यूज की बात कही है, तो पूछ रहा है कि प्रोडक्शन ऑफ वुड, लकड़ी, जो मतलब जब जिस समय ये मॉडल आया है उस समय की अगर बात करें तो लकड़ी के उत्पादन या जो, अ, वुड, फायर वुड वगैरह है, लंबरिंग वगैरह है, उसमें कौन से जोन में उन्होंने रखा है, ठीक। तो सबसे पहला अगर आपको याद होगा इसका आंसर क्या है, जोन टू, ठीक। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं सीबी, सीबीडी है, अ, सी-, अ, सिटी सेंटर जो ब्लैक कलर से वो जोन नहीं है, वो सीबीडी है, उसको छोड़ दो। सीबीडी के बाहर क्या है आपका, market gardening and milk production zone one, ठीक। ये आपको जो दिख रहा है ये ग्रे शेड, ये, ये क्या है, मार्केट गार्डनिंग। फिर इसके बाद जो जोन टू है ये आपका क्या है, ये है आपका फायरवुड और लंबरिंग प्रोडक्शन से रिलेटेड, यही क्वेश्चन पूछा था। फिर आपका जोन थ्री है grain crop with no fallow land, fourteen percent, three field system, livestock ranching जो लास्ट जोन में आता है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको, अच्छा एक क्वेश्चन और होगा, ये आप देख सकते हैं कि इनमें से कौन सा मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है, निम्नलिखित में से कौन सा रूपांतरित या कायांतरित चट्टानों में से नहीं है, ठीक, not a metamorphic rock. तो सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको कोई दिक्कत नहीं है इसमें। यहाँ पे जो शेल है ये क्या है, सेडिमेंट्री है, अवसादी चट्टान है, ये मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है। अगर हम देखेंगे इसमें तो समझ में आएगा आपको।
ठीक, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपर दिया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है रॉक्स रॉक वाले सेक्शन से, जहाँ पे आपको मेटामॉर्फिज्म रूपांतरण जो है कायांतरित चट्टानों का निर्माण है। तो अगर हम बात करें सेडिमेंट्री से जो मेटामॉर्फिक में बदलती हैं, अवसादी चट्टानों से जिनका रूपांतरण होता है, जैसे लाइमस्टोन से मार्बल का निर्माण होता है, सैंडस्टोन से क्वार्ट्जाइट बनता है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक, ध्यान रखिएगा। शेल देख सकते हैं, शेल जो है वो सेडिमेंट्री है, इससे स्लेट बनता है, कॉन्ग्लोमरेट से नीस बनता है, सेल से माइका, माइका से सिस्ट बनता है, री मेटामॉर्फिज्म। वहीं पे इग्नियस की अगर बात करते हैं तो ग्रेनाइट से नीस बनता है, गैब्रो से सर्पेंटाइन बनता है, ठीक है, फिर स्लेट से सिस्ट री मेटामॉर्फिज्म, पुनः रूपांतरण जो हो रहा है ये उसकी बात कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो रैंक साइज रूल जी के जिफ के उससे आया हुआ है, ठीक है। तो जो रैंक साइज रूल है जी के जिफ का, तो उसमें मैंने आपको पढ़ाया है लार्जेस्ट सिटी और वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे दिया है क्वेश्चन कि जो लार्जेस्ट सिटी है, ठीक, मान लेते हैं जो लार्जेस्ट सिटी है वो है ए, ठीक, जो ए सिटी है उसकी जो पॉपुलेशन दी है वो कितनी दी है इन्होंने यहाँ पे टू मिलियन। टू मिलियन का मतलब क्या है आपको बीस लाख, है ना, वन मिलियन टेन, दस लाख, टू मिलियन ट्वेंटी लाख, ठीक है। तो बीस लाख जो है वो आपकी यहाँ पे, ठीक, ये आपकी बीस लाख जनसंख्या है, मान लिया हमने। नेक्स्ट क्या कह रहा है, अब आपको बताना है कि जो टेंथ रैंकिंग पे, मान लो जो टेंथ पे है, ठीक, ए टेंथ, ठीक, ये हम इसको ऐसे कुछ कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। तो ये इसकी पॉपुलेशन कितनी होगी, तो सिंपल आप इसको टेन से डिवाइड कर दीजिए, ये दो लाख आ गई इसकी पॉपुलेशन। कोई क्वेश्चन तो है नहीं है, इतनी बेसिक मैथ तो मुझे भी आती है, आपको भी आती होगी, है ना। तो ये जो आपके है दो लाख जो है यहाँ पे आपकी जनसंख्या बचेगी, ये ऑप्शन जो है टू लाख पॉपुलेशन जो है इसकी हो जाएगी, ठीक है। तो होपफुली आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर बहुत फास्ट चल रहा हूं तो आप बोल सकते हैं कि सर बहुत ज़्यादा फास्ट है, आप थोड़ा स्लो कर, इसको स्लो रखिए तो मैं आपको बता दूंगा। सभी लोग सही है, स्पीड सही है, हाँ ना कुछ तो लिखिए। क्वेश्चन का आंसर नहीं, जो पूछ रहा हूँ वो बताना है आपको, ठीक। क्या है आपका यहाँ पे जो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी है, पूछ रहा है इसको सबसे किसने दिया है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है डीटीटी। तो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी जो है वो आपको किसके द्वारा दी गई है, वो आपको दी गई है डब्ल्यू एस थॉम्सन के, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका पहला ऑप्शन है डब्ल्यू एस थॉम्सन, ठीक है। और उसके बाद नाइनटीन, जिन्होंने नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में दिया, ठीक है, फ्रैंक, ये आप देख सकते हैं नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में इन्होंने दिया, और डब्ल्यू एस थॉम्सन जिन्होंने नाइनटीन फोर्टी में दिया है, ठीक। तो ये दो हैं जिन्होंने डीटीटी का कॉन्सेप्ट दिया है, डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी के कॉन्सेप्ट को दिया है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है इस पेपर का, Who among the following is the author of book Al Qanun Al Masudi, ठीक। अल कानून अल मसूदी बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये सिंपल सी बात है, अल मसूदी के द्वारा तो लिखी नहीं जाएगी, है ना, कोई बात नहीं है। किसके द्वारा लिखी गई है? तो जो अल कानून अल मसूदी है ये आपको अल बिरूनी के द्वारा लिखी गई है, ठीक। तो अल बिरूनी के द्वारा ये लिखी गई है। ये आपको मैंने अरब ज्योग्राफर जब पढ़ाए हैं उनका कंट्रीब्यूशन तब आपको बताया है, ठीक। तो होपफुली आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, और अगर आई हैं तो आप चैट बॉक्स पे लिख सकते हैं, अदरवाइज इट्स योर चॉइस, ठीक है। सभी को समझ में आया? ओके, तो ठीक है, तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। और आई होप कि आपको ये पेपर समझ में आया होगा। बहुत जगह बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, बहुत कि इस पेपर को सॉल्व कराया है, लेकिन वो चार मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट में, जहाँ पे सिर्फ ऑप्शन बता रहा है आंसर की को देख के, ठीक है। तो अगर आपके पास उतना समय है तो आप उसको देखें, अदरवाइज इट्स बेटर कि आप इसके एक्सप्लेनेशन को देखें। एक्सप्लेनेशन के साथ क्या है, आपका यहाँ पे एक क्वेश्चन के साथ और भी पॉइंट्स निकल के आते हैं, ठीक है। क्योंकि मैं सिर्फ ये नहीं बताऊंगा कि यहाँ पे ये है या फिर ये है, ठीक। तो जनरली नॉर्मल क्वेश्चंस पे, बट क्या है आपको अधिक आ, मैं उसके साथ आपको एक्सप्लेन भी करते चल रहा हूँ क्या कॉन्सेप्ट है, कहाँ से ला रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें। और अगर आपने क्लास ज्वाइन किया होगा रेगुलरली जो मैं आपको कंडक्ट करा रहा था कुछ समय से, तो आपको ये सारी चीज़ें थोड़ा ईजी लग रही होंगी, ठीक है। सो होपफुली आपको ये समझ में आया होगा। तो सो दैट्स ऑल। और आप लोग जो भी आपकी नेक्स्ट क्लास है, आ, हाँ, इसमें कितने प्रश्न है, तो 70 क्वेश्चन ही है, 70 क्वेश्चन है, क्योंकि इसके बाद जो है वो राइटिंग वाला है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वो तो कराएंगे नहीं हम लोग क्योंकि सीयूईटी को देख रहे हैं। हाँ, जो भी है बोलिए, तो सुन रहा हूँ मैं, देख रहा हूँ आपका चैट में, ठीक। हाँ, तो छुट्टी हो गई है और क्वेश्चन क्या कहते हैं, छुट्टी हो गई है यार, मैं तो अभी रूम भी नहीं गया अपने। और क्या है आपको यहाँ पे जो भी चीज़ें क्वेश्चन खत्म हो गया है तो हम लोग उसके साथ फिर बंद भी कर देंगे ना, तो क्योंकि गाना वगैरह तो मुझे वैसे भी नहीं आता कि मैं सुनाऊं। हाँ, पेपर तो इजी है, कंपैरेटिवली काफ़ी इजी है, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व करिए और कल देखिए कि हम लोग कौन से नया पेपर को सॉल्व कराते हैं, ठीक है। तो आप लोग का डिमांड था कि एयू के पेपर को सॉल्व कराना है सर, एयू के पेपर को इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का, पर वो पेपर अवेलेबल नहीं कराते हैं, मार्केट पे आता नहीं है, ठीक है। तो मेरे पास भी वो पेपर नहीं है, और अगर आपके पास है, गलती से कहीं से जुगाड़ लगा लिया आपने, तो जुगाड़ वाले पेपर को मेरे पास भेज सकते हैं, मैं आपको सॉल्व कराऊंगा। अदरवाइज कल से हम कुछ इंग्लिश और हिंदी बाइलिंगुअल क्वेश्चंस को लाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो कोशिश करूंगा मैं या टॉपिक वाइज क्वेश्चन को लाऊंगा शायद, जो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल हो, ठीक है। तो मैं यही सोच रहा हूँ टॉपिक वाइज लाऊं तो आपके आ, एक एक दिन में आ, कुछ कुछ टॉपिक्स को कवर करते जाएं, जैसे फिजिकल GEOGRAPHY हो गया उसको दो दिन में कर लिया, तो इस तरीके से चीज़ें जो शायद आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगी। So that's all, will meet on tomorrow. जो भी आपके लाइव नेक्स्ट क्लासेज हैं आप उनको ज्वाइन करिए, फर्स्ट पेपर को पढ़ते रहिए, अपने और सब्जेक्ट्स के जो भी शेड्यूल दिया गया अपने फ्रेंड्स को शेयर करते रहिए। And that's all, will meet on tomorrow. जय हिंद, जय भारत।